Hello learners, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम एविडेंस एक्ट का चैप्टर 10 एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस को कंटिन्यू करेंगे। प्रीवियस की वीडियो में मैंने सेक्शन 135 से 152 तक के प्रोविजंस को कवर किया है और आज की इस वीडियो में हम सेक्शन 153 से 167 तक के प्रोविजंस को कवर करेंगे। और ये जो सेक्शन 167 है ना, ये चैप्टर 11 है, तो मैं इस चैप्टर 11 को भी इसी वीडियो में कवर करूँगी। क्लियर? और इससे पहले के जितने भी सेक्शंस हैं ना, वो मैंने प्रीवियस की वीडियोज़ में कवर किए हैं, तो आप उन सेक्शन को उन वीडियोस से पढ़ सकते हैं। So now let's begin with section 153। Section 153 क्या कहता है? Exclusion of evidence to contradict answers to questions testing veracity. इसका मतलब क्या हुआ, इसकी हेडिंग क्या कह रही है कि जब भी हम किसी विटनेस से जो है क्वेश्चन कर रहे हैं उसकी वेरासिटी को टेस्ट करने के लिए, और वो विटनेस जो है आंसर करता है, ठीक है, उस क्वेश्चन के रिगार्ड में जब वो विटनेस आंसर कर रहा है तो उस आंसर को कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए हम कोई भी एविडेंस नहीं देंगे। इसलिए यहाँ पे लिखा है exclusion of evidence. When a witness has been asked and has answered any question which is relevant to the inquiry only in so far as it tends to shake his credit by injuring his character, यहाँ तक पढ़ लेते हैं पहले। तो जब भी किसी विटनेस से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है और वो आंसर करता है, लेकिन वो क्वेश्चन कहाँ कहाँ तक लिमिटेड होना चाहिए, कहाँ तक रिलेवेंट होना चाहिए वो क्वेश्चन, जहाँ तक कि वो उसके क्रेडिट को शेक कर रहा है और उसके कैरेक्टर को इंजर कर रहा है, ठीक है, इससे बाहर नहीं होना चाहिए वो क्वेश्चन। और ऐसे क्वेश्चन का अगर वो आंसर करता है, now next, no evidence shall be given to contradict him. जब वो आंसर कर देता है तो उस केस में हम कोई भी एविडेंस नहीं देंगे उसके आंसर को कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए। क्लियर? बट अब प्रोविजो क्या कह रहा है इसका, इफ ही आंसर्स फॉल्सली, अगर वो गलत आंसर देता है, मतलब कि झूठ आंसर दे रहा है, वो सच नहीं बता रहा है ना, तो हम उसको किसके लिए चार्ज कर सकते हैं, फॉल्स एविडेंस के लिए। कहाँ पे चार्ज करेंगे हम उसको, सेक्शन 191 आईपीसी का सेक्शन है जो कि बात करता है गिविंग फॉल्स एविडेंस, उसको हम पर्जरी के नाम से भी जानते हैं। Clear? Now exception 1, If a witness is asked whether he has been previously convicted of any crime and denies it, evidence may be given of his previous conviction. जब हम किसी विटनेस से पूछ रहे हैं कि भैया आपका कोई प्रीवियस कन्विक्शन है क्या किसी भी क्राइम से रिलेटेड, और वो डिनाई कर देता है, लेकिन उसका प्रीवियस कन्विक्शन है, फिर भी वो झूठ बोल रहा है यहाँ पे, तो हम उसके लिए एविडेंस दे सकते हैं और उसको कह सकते हैं देखो आपका तो प्रीवियस कन्विक्शन है, उसको हम कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं। Clear? Now next exception, exception 2 क्या कहता है, If a witness is asked any question tending to impeach his impartiality and answers it by denying the fact suggested, he may be contradicted. जब भी किसी विटनेस से उसकी इम्पार्शियलिटी के रिगार्डिंग में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है और वो क्या करता है, डिनाई कर देता है, क्या डिनाई कर रहा है, मतलब कि उसके फैक्ट्स तो कुछ और ही बता रहे हैं और वो डिनाई कुछ और ही चीज़ को लेके कर रहा है, ठीक है। उसके फैक्ट्स तो ये बता रहे हैं कि हाँ वो इम्पार्शल था या पार्शल था, जो कुछ भी था, और वो उस चीज़ को लेके डिनाई करता है, तो उस केस में जो है हम उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं, उसके स्टेटमेंट्स को लेके हम उसको क्या कर सकते हैं, कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं। Now illustration. A witness is asked whether he was not dismissed from a situation for dishonesty. He denies it. Evidence is offered to show that he was dismissed for dishonesty. तो यहाँ पे इस विटनेस से ये पूछा गया कि क्या आपको जो है आपकी डिसऑनेस्टी के कारण आपकी पोस्ट से जो है डिसमिस कर दिया गया था क्या? तो यहाँ पे विटनेस मना कर देता है, पर एक्चुअल में उसकी डिसऑनेस्टी के कारण से उसको उसकी पोस्ट से डिसमिस कर दिया गया था। तो जब अगर वो विटनेस यहाँ पे डिनाई कर रहा है ना, तो हम एविडेंसेस दे सकते हैं उसको बताने के लिए, देखो आपको आपकी डिसऑनेस्टी के कारण ही डिसमिस किया गया था, तो हम ऐसे एविडेंस को यहाँ दे सकते हैं। ये इलस्ट्रेशन किसका है? ये इलस्ट्रेशन है एक्सेप्शन वन का, जहाँ पे हमने उससे पढ़ा था ना कि अगर हम उससे पूछ रहे हैं कि कोई भी आपकी ऐसी प्रीवियस चीज़ है तो आप हमें बता सकते हो, तो इसने नहीं बताया, तो यहाँ पे हम उसको क्या कर सकते हैं, एविडेंसेस दे सकते हैं। नाउ इलस्ट्रेशन डी, ये वाला इलस्ट्रेशन बी है ना बेयर एक्ट का, ये डी है। A is asked whether his family has not had a blood feud with the family of B against whom he gives evidence. He denies it. He may be contradicted on the ground that the question tends to impeach his impartiality. अब यहाँ पे ए जो है ना वो क्या कर रहा है, बी के अगेंस्ट एविडेंस दे रहा है। तो यहाँ पे ए से पूछा गया क्या आपकी फैमिली और बी की फैमिली के अंदर कोई ब्लड फ्यूड है क्या, मतलब जो फैमिली मैटर्स होते हैं ना और उनके कारण फैमिलीज में लड़ाई हो जाती है, उसको कहते हैं ब्लड फ्यूड। तो यहाँ पे ए से पूछा गया कि आपकी और बी की फैमिली में ऐसा कुछ है, तो यहाँ पे ए जो है क्या कर देता है, डिनाई कर देता है कि नहीं हम लोगों की फैमिली में ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा कि उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं on the ground at the question tend to impeach his impartiality. हो सकता है ना क्योंकि उसकी और बी की फैमिली में कोई टिफ चल रहा है, हो सकता है उस कारण उसको ग्रज निकालने और वो बी के अगेंस्ट आके एविडेंस दे रहा हो, ठीक है, तो हो सकता है ना कि वो अपनी थोड़ी पार्शलिटी शो कर रहा हो, तो इस केस में जो है हम उसके एविडेंसेस दे सकते हैं उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए। क्लियर? नाउ ने ये वाला जो, ये जो डी इलस्ट्रेशन है ना, ये इलस्ट्रेशन किसका है, एक्सेप्शन टू का है, जिसके अंदर हम इम्पीच इम्पार्शलिटी की बात करते हैं, ठीक है। तो इलस्ट्रेशन बी जो है एक्सेप्शन वन का है और इलस्ट्रेशन डी जो है वो किसका है, एक्सेप्शन टू का है। Now section 154, question by party to his own witness. अब खुद वो पार्टी जो है अपने खुद के विटनेस से कब क्वेश्चन पूछेगी, जब वो विटनेस क्या हो जाएगा, hostile विटनेस बन जाएगा। hostile क्या होता है, वो एडवर्स पार्टी के फेवर में चले गया और अपनी ही पार्टी के अगेंस्ट अब क्या कर रहा है, वो एविडेंस दे रहा है, उसको हम कहते हैं hostile विटनेस। मतलब किसी विटनेस का hostile हो जाना, अगेंस्ट हो जाना, इसलिए हम इसको कहते हैं hostile विटनेस। तो hostile विटनेस का सेक्शन कौन सा है, सेक्शन 154। क्लियर?
Court may in its discretion permit the person who calls a witness to put any questions to him which might be put in cross examination by the adverse party. तो यहाँ पे कोर्ट क्या, यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है ये सेक्शन कि कोर्ट जो है वो क्या कर सकती है, उस पर्सन को परमिट कर सकती है। कौन से पर्सन को, जिस पर्सन का वो एक्चुअल में क्या था, रियल विटनेस था, ठीक है। जो पार्टी कॉल करती है ना विटनेस को, वो विटनेस था उस पार्टी का, लेकिन अब क्या हो गया, वो तो एडवर्स पार्टी के फेवर में चला गया। तो अब वो पार्टी जो है क्या कर सकती है, अगर कोर्ट चाहे तो वो पार्टी क्या कर सकती है, उससे क्वेश्चंस पुट अप कर सकती है, और वो क्वेश्चंस पुट अप कर सकती है जो कि एडवर्स पार्टी करती है क्रॉस एग्जामिनेशन में उस पर्सन से। लेकिन अब क्या हुआ, वो एडवर्स पार्टी के पास चले गया, तो अब ये क्रॉस एग्जामिनेशन का राइट किसके पास आ गया, उस पर्सन के पास आ गया जिसका कि वो एक्चुअल विटनेस था, ठीक है। Nothing in this section shall disentitle the person so permitted under subsection 1 to rely on any part of the evidence of such witness. अगर वो पर्सन जो है ना उससे क्वेश्चन पुट अप कर रहा है ना यहाँ पे उस विटनेस से जो कि hostile हो गया, जो कि है ना, तो उसमें अगर वो कुछ भी एविडेंस दे रहा है ना वो विटनेस, तो वो पर्सन जो है उसके एविडेंसेस पे रिलाई कर सकती है और उन एविडेंस को फर्दर प्रोसीडिंग्स के अंदर यूज़ कर सकती है कुछ भी चीज़ों को प्रूव करने के लिए, ठीक है। तो ये, ये यही कहना चाह रहा है कि कोई भी चीज़ जो है उस पर्सन को डिसएंटाइटल नहीं कर रही उसके किसी भी एविडेंस को लेने के लिए, ठीक है, एविडेंस को फर्दर यूज़ करने के लिए। क्लियर। इसका केस लॉ देखते हैं, Satpal versus Delhi administration, where Supreme Court gave the meaning of hostile witness, a person who is not willing to tell the truth in favor of the instance calling party which had given rise to difficulty in deciding of justice. तो इसने बताया यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कि hostile विटनेस क्या होता है कि वो पर्सन जिसको कि उस पार्टी ने बुलाया था और अब वो उसी पार्टी के अगेंस्ट जो है क्या है, सच नहीं बोलना चाह रहा है, है ना, एडवर्स पार्टी के फेवर में हो गया, और जिससे कि क्या हो रहा है, जस्टिस डिले हो रहा है, उसको हम कहते हैं hostile witness. Clear. Now section 155, impeaching credit of witness. अगर किसी भी विटनेस का क्रेडिट को इम्पीच करना हो तो कैसे करते हैं? The credit of witness may be impeach in following ways by the adverse party. पहला तो कौन कर सकता है, एडवर्स पार्टी इम्पीच कर सकती है। सेकंड कौन कर सकता है, the party who calls him, जिस पार्टी ने उसे बुलाया है ना वो पार्टी भी कर सकती है। लेकिन ये पार्टी कब करेगी, जब इसको कोर्ट ने कंसेंट दे दी हो कि आप भी कर सकते हो तब। First, by the evidence of person who testified that from their knowledge of the witness believe him to be unworthy of credit. इसका मतलब क्या हुआ, वो पर्सन जिन्होंने एविडेंस दिए और वो ये कहते हैं कि हमारे नॉलेज के अकॉर्डिंग ये जो विटनेस है ये क्या है, अनवर्दी ऑफ क्रेडिट है, तो इनके इनके स्टेटमेंट के बिहाफ पे जो है हम इस विटनेस के क्रेडिट को इम्पीच कर सकते हैं। Now second, by proof that the witness has been bribed और has accepted the offer of a bribe और has received any other corrupt inducement to give his evidence.
अगर ऐसा प्रूफ मिल जाता है कि विटनेस जो है उसने क्या लिए, रिश्वत लिए, या फिर उसके पास रिश्वत का ऑफर आया था जिसको उसकी उसने एक्सेप्ट कर लिया है, या फिर उसको कोई ऐसा इंड्यूसमेंट मिला है, ठीक है ना, किसी पर्सन ने उसको इंड्यूस किया है कि आप जो है ऐसा करप्ट एविडेंस दीजिए, तो इस केस में जो है हम उस विटनेस की क्रेडिट को इम्पीच कर सकते हैं। Now third point, by proof of former statements inconsistent with any part of his evidence which is liable to be contradicted. अगर उस विटनेस का कोई भी फॉर्मर स्टेटमेंट है जो कि अभी वाले स्टेटमेंट से इनकंसिस्टेंट है, उस केस में जो है हम उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं उन स्टेटमेंट्स के रिगार्डिंग, ठीक है, क्लियर। नाउ आगे इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। A witness declaring another witness to be unworthy of credit may not, upon his examination in chief, give reasons for his belief, but he may be asked in his cross-examination and the answers which he gives cannot be contradicted. Though if they are false, he may afterwards be charged with giving false evidence. तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या कह रहा है कि एक विटनेस जो कि सामने वाले विटनेस के लिए कह रहा है कि ये विटनेस जो है अनवर्दी ऑफ क्रेडिट है, मतलब एक पर्सन दूसरे पर्सन के लिए कह रहा है कि ये पर्सन जो है भरोसे लायक नहीं है, आप इस पे भरोसा मत कीजिए, ठीक है। अगर इस विटनेस का जो विट, ये विटनेस जो कि इस विटनेस के लिए कह रहा था, अगर इसका एग्जामिनेशन इन चीफ करते हैं और ये ऐसी चीज़ें बोल रहा है, इसके क्रेडिट के लिए बोल रहा है, तो उस टाइम हम इससे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछ सकते कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर इसी विटनेस का क्रॉस एग्जामिनेशन हो जाता है तो हम इससे क्रॉस एग्जामिनेशन के टाइम पूछ सकते हैं कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, आपको, आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि ये वाला जो विटनेस है ये अनवर्दी ऑफ क्रेडिट है, आपका रीज़न बताइए हमें, ठीक है, आप कैसे ये बिलीव कर रहे हो कि ये पर्सन जो है अनवर्दी ऑफ क्रेडिट है, तो हम क्रॉस एग्जामिनेशन के टाइम जो है उससे पूछ सकते हैं। लेकिन जब वो क्रॉस एग्जामिनेशन के टाइम पे जो कुछ भी वो आंसर दे रहा है ना, उन आंसर्स को हम कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकते, उनके लिए हम कोई भी एविडेंसेस नहीं देंगे। हम पूछ तो सकते हैं पर उनको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकते। दो इफ दे आर फॉल्स, अगर हमें पता है, है ना, कि वो जो स्टेटमेंट दे रहा है ना वो सब झूठ है, वो फालतू में उसके बारे में झूठ बातें बोल रहा है, तो उसके लिए हम उसको चार्ज कर सकते हैं फॉल्स एविडेंस के लिए। कहाँ चार्ज करते हैं? सेक्शन 191 ऑफ आईपीसी के अंदर। Now illustration. A sues B for the price of goods sold and delivered to B. C says that he delivered the goods to B. Evidence is offered to show that on a previous occasion he said that he had not delivered goods to B. The evidence is admissible. अब यहाँ ए जो है वो क्या कर रहा है, बी को स्यू करता है, किसके लिए, जो भी गुड्स उसने बी को सोल्ड किए, बेचे या फिर डिलीवर किए। अब यहाँ पे सी आके क्या कह रहा है कि हाँ ए ने जो है क्या किए हैं, बी को गुड्स डिलीवर किए हैं। अब कुछ एविडेंस ऐसे हैं जो कि ये शो कर रहे हैं कि सी ने पहले कहा था, पहले कभी प्रीवियस ओकेजन पे सी ने कहा था कि ए ने जो है बी को कभी भी गुड्स डिलीवर ही नहीं किए, है ना। तो अब ऐसा उसका जो एविडेंस, उसका जो स्टेटमेंट जो उसने पहला किया है और उस स्टेटमेंट के रिगार्डिंग आप कोई भी ऐसा एविडेंस दे रहे हो तो वो एविडेंस क्या माना जाएगा, एडमिसिबल माना जाएगा। आई बिलीव ये सेक्शन आपको क्लियर हुआ होगा with explanation and with illustration. Now the next one, section 156, questions tending to corroborate evidence of relevant fact admissible. When a witness whom it is intended to corroborate gives evidence of any relevant fact, वो विटनेस जिससे कि हमको कॉरोबरेशन करना है उन एविडेंसेस के रिगार्डिंग जो कि उसने रिलेवेंट फैक्ट के केस में दिए हैं। He may be questioned as to any other circumstance which he observed at or near to the time or place at which such relevant fact occurred, if court is of opinion that such circumstances, if proved, would corroborate the testimony of witness as to the relevant fact which he testifies. तो ये क्या यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि वो विटनेस जिसको कि हम कॉरोबरेट कर रहे हैं, किस लिए कॉरोबरेट कर रहे हैं, उसने की रिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग कुछ ऐसे एविडेंस दिए हैं, उसके रिगार्डिंग में हम उसको कॉरोबरेट कर रहे हैं अदर इंडिपेंडेंस एविडेंसेस से, ठीक है। जब हम उसका कॉरोबरेशन कर रहे हैं ना, हम उसको कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, हम उसको ही मे बी आस्क, ठीक है, ही मे बी क्वेश्चन, सॉरी, हम उससे और भी ऐसे सर्कमस्टांसेस के बारे में क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो कि उसने उस प्लेस पे देखा हो या फिर उस प्लेस के आसपास में देखा हो, ठीक है। फिर कोर्ट को ऐसा लग रहा है, कोर्ट अगर का, कोर्ट का ओपिनियन ये है कि जो भी सर्कमस्टांसेस जिसका कि वो ब्यूरो दे रहा है अगर वो प्रूव्ड हो जाते हैं, हम्म, if proved would corroborate the testimony, अगर वो प्रूव हो जाते हैं तो उस, उस विटनेस की टेस्टमनी को कॉरोबरेट करेंगे। कौन सी टेस्टमनी को, जो कि वो रिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग दे रहा है। तो ऐसे एविडेंसेस को हम क्या मानेंगे, एडमिसिबल मानेंगे। क्लियर। नाउ नेक्स्ट इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं। अगर कंफ्यूजन हो रहा है ना तो इलस्ट्रेशन से ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। A an accomplice gives an account of a robbery in which he took part. He describes various incidents unconnected with robbery which occurred on his way to and from the place where it was committed. Independent evidence of these facts may be given in order to corroborate his evidence as to the robbery itself. तो ए जो है क्या है, अकम्प्लिस। अकम्प्लिस का सेक्शन कौन सा है, सेक्शन 133, ठीक है। अकम्प्लिस कौन होता है, सह अपराधी, मतलब वो खुद भी एक ऑफेंडर होता है पर लेटर ऑन जो है वो क्या होता है, अगेंस्ट में एविडेंस देता है, ठीक है।
उसको हम कहते हैं अकम्प्लिस। तो यहाँ पे अकम्प्लिस जो है ना वो बता रहा है कि हमने रॉबरी जो है वो कैसे कैसे की, और साथ ही में वो क्या कर रहा है, रॉबरी के दौरान जो कुछ भी हुआ है ना, जिस प्लेस से वो निकले और जिस प्लेस पे वो पहुँचे, प्लेस ऑफ इंसिडेंट्स पे जहाँ पे आए, जहाँ पे उन्होंने रॉबरी कमिट की, उसके रिगार्डिंग उसने सारी चीज़ें बताई, ठीक है। तो वो जो भी चीज़ें बताई है ना उनके रिगार्डिंग में हम क्या करेंगे, independence evidence of these facts may be given. जो भी उसने फैक्ट्स बताए हैं और सारी चीज़ें बताई है उसके रिगार्डिंग में हम इंडिपेंडेंस एविडेंस से उन फैक्ट्स को प्रूव करेंगे और उसकी और जो कुछ भी उसने एविडेंसेस दिए हैं ना उनको फिर क्या करेंगे, कॉरोबरेट करेंगे, ठीक है। तो सेक्शन 156 ये कहता है, क्लियर। सेक्शन 157 क्या कह रहा है, Former statements of witness may be proved to corroborate later testimony as to same fact. In order to corroborate the testimony of a witness, any former statement made by such witness relating to the same fact at or about the time when the fact took place or before any authority legally competent to investigate the fact may be proved. अब सेक्शन 157 क्या कह रहा है कि कोई भी ऐसा फॉर्मर स्टेटमेंट जो कि उस विटनेस ने किया है और अब उस विटनेस की कोई ऐसी टेस्टमनी है जिसको कि कॉरोबरेट करना है, ठीक है। ये वाला तो प्रेजेंट का केस है, है ना, और ये फॉर्मर स्टेटमेंट जो है पहले वाली बात है। लेकिन अब क्या हो रहा है ना, अब उस विटनेस ने ऐसी कोई टेस्टमनी दी है, मतलब ऐसा कोई स्टेटमेंट किया है, ऐसा कोई एविडेंसेस दिए हैं रिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग जिसका कॉरोबरेशन ज़रूरी है, ठीक है। और उसी विटनेस ने क्या किया है, उसी सेम फैक्ट के रिगार्डिंग में पहले भी कोई ऐसा स्टेटमेंट किया हुआ है, है ना, तो हम उस स्टेटमेंट को प्रूव कर सकते हैं, हम उसके सामने ला सकते हैं और कह सकते हैं देखो आपने पहले तो ये बोला था और अब आप ऐसा बोल रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे इसके कहने का मतलब ये है कि उस विटनेस के फॉर्मर स्टेटमेंट को भी हम प्रूव कर सकते हैं और उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं और उसके प्रेजेंट स्टेटमेंट को कॉरोबरेशन, उसके प्रेजेंट स्टेटमेंट के कॉरोबरेशन के लिए हम जो है इसके फॉर्मर स्टेटमेंट को यूज़ कर सकते हैं। अगर इसको हम छोटे से इलस्ट्रेशन के थ्रू समझें तो हम section 32 sub clause 1 अगर उसका हम इलस्ट्रेशन लेना, जिसमें 32 सब क्लॉज 1 क्या कहता है, डाइंग डिक्लेरेशन की बात करता है, अगर पर्सन डाइड हो गया तो। अब मान लो यहाँ पे क्या हुआ ना, वो पर्सन डाइड मरा नहीं, ठीक है, वो पर्सन क्या है जिंदा रह गया और उसने ऐसा स्टेटमेंट दिया है ना, तो अब क्या होगा, अब वो यहाँ पे क्या कर रहा है, 32(1 के अंदर में तो उसने एक स्टेटमेंट दिया, अब यहाँ पे वो कुछ अलग स्टेटमेंट दे रहा है, फैक्ट तो सेम ही है पर यहाँ पे वो स्टेटमेंट कुछ और दे रहा है इस फैक्ट के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे क्या होगा, इसका वो स्टेटमेंट लेके आएँगे जो इसने 32(1 के टाइम पे किया था, है ना। तो यहाँ पे इसके इस फॉर्मर स्टेटमेंट को लाके प्रूव कर सकते हैं और इसको कह सकते हैं देखो आपने उस टाइम तो ये बोला था और अब आप ऐसा बोल रहे हो, क्लियर। तो सेक्शन 157 यही कह रहा है कि कोई भी फॉर्मर स्टेटमेंट है तो उसको हम लाके प्रूव कर सकते हैं। Now next section, section 158, What matters may be proved in connection with proved statement relevant under section 32 or 33.
Whenever any statement relevant under section 32 or 33 is proved, all matters may be proved either in order to contradict or to corroborate it or in order to impeach or confirm, confirm the credit of the person by whom it was made, which might have been proved if that person had been called as a witness and had denied upon cross examination the truth of the matter suggested. तो सेक्शन 158 क्या कह रहा है कि जब ये प्रूव कर दिया जाता है कि जो स्टेटमेंट जो स्टेटमेंट सेक्शन 32 और 33 में किए गए हैं वो क्या है, वो रिलेवेंट स्टेटमेंट है, ठीक है। अगर ये प्रूव कर दिया जाए कि जो स्टेटमेंट सेक्शन 32 और 33 में किए गए हैं वो रिलेवेंट स्टेटमेंट है, तो उस स्टेटमेंट का जिसका रिलेवेंट होना प्रूव हो चुका है ना, यहाँ पे वो स्टेटमेंट जिसका रिलेवेंट होना प्रूव हो चुका है, अगर उससे स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट या कॉरोबरेट करने के लिए, कौन से स्टेटमेंट को जो अगर प्रूव हो चुका है यहाँ पे उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए या फिर उसको कॉरोबरेट करने के लिए, या फिर जिस पर्सन ने वो स्टेटमेंट दिया है ना, जिस पर्सन ने वो स्टेटमेंट दिया है उस पर्सन के क्रेडिट को इम्पीच करने के लिए या फिर उसके क्रेडिट को कंफर्म करने के लिए, है ना, तो क्या होगा इन, इन दो केसेस में क्या होगा, वो सारे मैटर्स को हम प्रूव कर सकते हैं जो यदि अगर वो person, all matters may be proved, अगर वो पर्सन जिंदा होता और उससे हम क्रॉस एग्जामिनेशन करते तो वो अपने लिए उन स्टेटमेंट्स को प्रूव करता, तो हम उस वे में जो है इनको क्या कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। क्लियर? सेक्शन 158 अगर इसको इलस्ट्रेशन से समझे ना, सेक्शन 32 सब क्लॉज 1 ही लेंगे फिर से। इसके दो चीज़ें हैं सेक्शन 32 सब क्लॉज 1 के अंदर। अगर पर्सन जिंदा रह गया तो वो कहाँ जाएंगे, स्टेटमेंट 157 जो अभी हम पीछे बढ़ के आए थे। अगर पर्सन मर गया तो वो कहाँ जाएगा, 158 के अंदर। ठीक है, क्लियर हो गया। अगर डेथ हो गई है, डेथ हो गई है तो 158 के अंदर, और जिंदा रह गया तो अलाइव के अंदर। अगर डेथ हो गई है तो क्या प्रोसीजर होगा, ये वाला प्रोसीजर होगा कि मानो कि वो पर्सन जिंदा होता तो उसके अगेंस्ट ये चीज़ें होती तो वो किस तरीके से प्रूव होती, ठीक है। और 157 के अंदर तो वो जिंदा है तो वो खुद ही आके फिर उसी से ही पूछेंगे भाई अब आप ही बताओ आपके कहने का मतलब क्या है। Clear? Now section 159 refreshing memory. A witness may, while under examination, refresh his memory by referring to any writing made by himself at the time of transaction concerning which is which he is questioned, or so soon afterwards that the court considered it likely that the transaction was at the time fresh in his memory. अगर कोई विटनेस जो है कोई भी चीज़ भूल रहा है, मतलब सबसे पहले तो ये याद रख लो कि रिफ्रेशिंग मेमोरी का सेक्शन है 159, ये पूछ लिया जाता है, है ना।
अब क्या हो रहा है, कोई भी विटनेस जो है ना उसका एग्जामिनेशन हो रहा है, कोर्ट उसको एग्जामिन कर रहा है और उस टाइम जो है उसे कुछ चीज़ें याद नहीं आ रही, ठीक है, वो भूल गया और वो कोर्ट से कह रहा है कि मुझे अपनी मेमोरी रिफ्रेश करने के लिए जो है अपनी राइटिंग को देखना पड़ेगा एक बार। राइटिंग से क्या सेंस है, कुछ भी चीज़ जो है वो डेली अपने बिजनेस की एक डायरी मान लो, ठीक है, या कोई वो शॉप वगैरह चलाता है तो कोई बुक मेंटेन करके रखता है तो वो उसमें लिखता हो, ठीक है, तो वो कह रहा है कि मुझे वो, वो राइटिंग चाहिए जिसको कि मैं रेफ़र कर सकूँ, है ना। या फिर कोर्ट को ऐसा लग रहा है कि वो जो ट्रांजैक्शन हुआ है, जिस ट्रां-, जो ट्रांजैक्शन क्वेश्चन में है ना, उस ट्रांजैक्शन के जस्ट बाद ही उसने कुछ राइटिंग लिखी है उस ट्रांजैक्शन के बारे में, जो कि ऑब्वियसली आपके साथ कोई चीज़ घटित हुई है और उसके जस्ट बाद आप किसी को बताते हो तो वो आपकी मेमोरी फ्रेश रहती है ना उस टाइम, तो आप सारी चीज़ें बता सकते हो। पर धीरे-धीरे क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें इंटरमिंगल हो जाती है ना, तो कोर्ट को ऐसा लग रहा है कि हाँ उसकी मेमोरी जो थी उस टाइम पे फ्रेश होगी और कोर्ट को ऐसा लगता है कि अगर वो रेफ़र करता है तो क्या होगा, वो एविडेंसेस सही तरीके से दे सकता है। तो उस केस में जो है कोर्ट क्या है उसको अलाउ करेगा कि वो अपनी मेमोरी को रिफ्रेश कर सकता है। The witness may also refer to any such writing made by any other person and read by the witness within the time aforesaid if when he read it he knew it to be correct. और वो विटनेस क्या कर सकता है, किसी और पर्सन ने भी अगर वो कोई चीज़ लिखी है उसको भी रेफर कर सकता है विटनेस, अगर विटनेस को लग रहा है कि करेक्ट है। विटनेस को कैसे लग रहा है, जब उस पर्सन ने उसको रीड करके सुनाया था, ठीक है ना, उस टाइम पे उस पर्सन ने उसको रीड करके सुनाया था, जिस पर्सन ने उसको लिखा और उसको लगा था कि हाँ ये करेक्ट है, तो विटनेस जो है उस पर्सन की राइटिंग को भी रेफर कर सकता है। क्लियर? नाउ इसका फर्दर आगे देखते हैं। When witness may use copy of document to refresh memory. वैसे तो डॉक्यूमेंट की कॉपी अलाउड नहीं है, अभी तक हम यही पढ़ के आए थे कि जहाँ कहीं भी डॉक्यूमेंट है तो आपको डॉक्यूमेंट ही लेके आना पड़ेगा, अनटिल एंड अनलेस अगर आप ये प्रूव कर देते हो कि आप सेकेंडरी एविडेंस देने के लिए एंटाइटल्ड हो या उसकी सर्टिफाइड कॉपीज देने के लिए एंटाइटल्ड हो। सर्टिफाइड कॉपीज अपने आप में सेकेंडरी में ही आती है ना। Whenever a witness may refresh his memory by reference to any document, he may with the permission of the court refer to a copy of such document. अगर विटनेस को जो है रिफ्रेश करनी है मेमोरी किसी डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग में, तो और वो डॉक्यूमेंट नहीं है उसके पास, उसको उसकी कॉपी से रिफ्रेश करनी है, तो वो कैसे करेगा, उसके लिए उसको कोर्ट की परमिशन चाहिए। अगर कोर्ट परमिशन दे देता है तो वो उसकी कॉपी से रिफ्रेश कर सकता है मेमोरी को। नाउ प्रोवाइडेड, इसका प्रोविजो क्या कहता है, court be satisfied that there is sufficient reason for the non production of the original. पर कोर्ट को ये सेटिस्फाई हो जाना चाहिए कि हाँ सफिशिएंट रीजन है जिसके कारण जो है वो ओरिजिनल को प्रोड-, अ, कोर्ट में नहीं ला पा रहा है, ठीक है, उस केस में जो है उसको कोर्ट अलाउ कर देगा। अब एक्सपर्ट की बात आती है, an expert may refresh his memory by reference to professional treatise. अगर एक्सपर्ट को अपनी मेमोरी रिफ्रेश करनी है तो वो कैसे करेगा, जितनी भी प्रोफेशनल ट्रीटीज़ होती है ना, जिनको वो देखता है, अ, रेफर करता है, तो उसके थ्रू जो है वो क्या कर सकता है, अपनी मेमोरी को रिफ्रेश कर सकता है। क्लियर? आई बिलीव ये सेक्शन आपको क्लियर हुआ होगा।
Now next section, section 160, testimony to facts stated in document mentioned in section 159. A witness may also testify to facts mentioned in any such document as is mentioned in section 159, although he has no specific recollection of fact themselves, if he is sure that the facts were correctly recorded in, do-, in the document. वही ये जो भी डॉक्यूमेंट जो हमने सेक्शन 159 के अंदर रेफर किए ना, उनके केसेस में जो है क्या है, विटनेस को टेस्टिफाई किया जा सकता है। उन डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो भी फैक्ट्स लिखे हुए हैं ना, उनके रिगार्डिंग में जो है उस विटनेस को टेस्टिफाई कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि विटनेस को एक एक चीज़ पूरी याद हो, अगर उसको थोड़ा भी आइडिया और लग रहा है कि हाँ ये जो मैं कुछ बोल रहा हूँ ये सही है, ट्रू टू माय नॉलेज है, तो वो मोर देन सफिशिएंट है। इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं, इलस्ट्रेशन से और अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये। A bookkeeper may testify to facts recorded by him in books regularly kept in the course of business if he knows that the books were correctly kept, although he has forgotten the particular transaction entered. तो अब ये शॉपकीपर जो है, ये बुक कीपर जो है, ये क्या है, इससे किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के बारे में जो है क्वेश्चन किया गया था और पूछ और बोला गया था कि आप ये आपके फैक्ट्स जो हैं इसको बताइए आप। तो यहाँ पे क्या हुआ, इसको ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन तो एज सच याद नहीं है, लेकिन जो इसकी बिजनेस बुक थी ना, ये रेगुलरली लिखता था, हर सारी चीज़ें लिखता था। तो इसको पता था कि ये जो मेरी किताब है ना, इसमें मैंने सारी चीज़ें लिखी है, मैं डे टू डे सारी चीज़ें लिखता हूँ, तो मैं इस किताब के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ है ना वो क्या है, करेक्ट ही होगा, है ना, ट्रू, मतलब मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग वो क्या है, अपने आप में सही है। मैं टोट अगर मैं उसको पूरी तरीके से रिकलेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इस बुक के अंदर अगर मैं इसको रेफर कर रहा हूँ तो ये चीज़ें सही निकलेगी। Clear? Now section 161, right of adverse party as to writing use to refresh memory. Adverse party का राइट देखते हैं। Any writing referred to under the provision of the last two preceding sections must be produced and shown to the adverse party if he requires it. Such party may, if he pleases, cross-examine the witness thereupon. जो लास्ट 159 और 160 में हमने बात करी ना, अगर एडवर्स पार्टी चाहे कि मैं भी वो डॉक्यूमेंट देखना चाहूँ जिस राइटिंग को ये जो विटनेस रेफर कर रहा है, तो वो देख सकती है उस राइटिंग को, ठीक है। और वो चाहे तो उस विटनेस को क्रॉस एग्जामिन भी कर सकती है उस राइटिंग के बेसिस पे। Clear? Now section 162, production of document. A witness summoned to produce a document shall, if it is in his possession or power, bring it to court notwithstanding any objection which there may be to its production or to its admissibility. The validity of any such objection shall be decided on by the court. तो सेक्शन 162 क्या कह रहा है, डॉक्यूमेंट के प्रोडक्शन की बात कर रहा है और ये कह रहा है कि कोई भी ऐसा विटनेस जिसके पास में वो डॉक्यूमेंट है, जिसके पास में है या उसकी पावर में वो डॉक्यूमेंट है, तो कोर्ट क्या करेगा, उसको समन करेगा और कहेगा कि आप ये डॉक्यूमेंट जो है कोर्ट में लेके आइए, ठीक है। भले ही उस डॉक्यूमेंट के साथ ऐसा कोई ऑब्जेक्शन अटैच है जिससे, जिसके कारण क्या हो सकता है, वो ऑब्जेक्शन क्या कह रहा है कि आप उसको प्रोड्यूस नहीं कर सकते और उसकी एडमिसिबिलिटी को आप डिसाइड नहीं कर सकते।
अगर ऐसा कोई ऑब्जेक्शन है भी तो भी वो डॉक्यूमेंट जो है वो विटनेस क्या करेगा, कोर्ट में लेके आएगा और उसके बाद कोर्ट क्या करेगा, उसके ऑब्जेक्शन की वैलिडिटी के बारे में जो है कोर्ट डिसाइड करेगा कि अब क्या करना है इसके बारे में, लेकिन उस विटनेस को वो जो डॉक्यूमेंट है वो कोर्ट में प्रोड्यूस करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं इसी का ही, The court, if it sees fit, may inspect the document unless it refers to the matter of state or take other evidence to enable it to determine on its admissibility. अगर कोर्ट को लगता है तो वो इंस्पेक्ट करेगा डॉक्यूमेंट को, लेकिन वो कब इंस्पेक्ट नहीं करेगा, अगर वो स्टेट का मैटर है उस केस में तो वो उसको इंस्पेक्ट नहीं करेगा, या फिर क्या करेगा और टेक अदर एविडेंस, ठीक है। अगर उसकी एडमिसिबिलिटी की बात है ना तो उसकी एडमिसिबिलिटी के रिगार्डिंग में जो है कुछ ऐसे एविडेंसेस लेगा जो कि उसकी एडमिसिबिलिटी को डिटरमाइन करती है। Clear. Now translation of document. If for such a purpose it is necessary to cause any document to be translated, court may, if it think fit, direct the translator to keep the content secret unless the document is to be given in evidence, and if the interpreter disobeys such direction, he shall be held to have committed an offence under section 166 of IPC. ठीक है, जहाँ पे किसी डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेशन करने की बात है तो वहाँ पे आप ट्रांसलेटर को कह सकते हो आप इसे ट्रांसलेट कीजिए, पर आप इसके कंटेंट्स को सीक्रेट रखिए तब तक, जब कब तक रखिए, जब तक ये एज ए एविडेंस में प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। Same goes with the interpreter also. अगर कोई भी, अगर ये डिसोबे कर देते हैं ये ऑर्डर को तो ये कहाँ पे पेनलाइज किया जाएगा इनको, सेक्शन 166 ऑफ आईपीसी के अंदर। Clear. Now next section, Section 163, giving as evidence of document called for and produced on notice. When a party calls for a document which he has given the other party notice to produce and such document is produced and inspected by the party calling for its production, he is bound to give it as evidence if the party producing it requires him to do so. इसके अंदर क्या हो रहा है कि आपको एक पार्टी जो है वो क्या कर रही है, बोल रही है कि जो डॉक्यूमेंट आपके पास है ना आप उसको लेके आइए, उसके लिए आपको नोटिस दे रही है कि आप उसको प्रोड्यूस कीजिए, ठीक है। और वो जो है ऐसा डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस भी कर लेता है और वो पार्टी जिसने कि वो नोटिस दिया होता है वो उस डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट भी कर लेती है, ठीक है। He is bound to give evidence if the party producing it requires him to do. अगर वो पार्टी जो पार्टी लेके आ रही है, जिस पार्टी को नोटिस दिया था ना उस पार्टी ने कि आप इसको लेके आइए, मुझे इस डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट करना है, है ना, तो अब क्या होगा ना, वो पार्टी जो कि वो डॉक्यूमेंट लेके आई, अगर वो चाहती है कि इससे रिलेटेड एविडेंस दे, कौन सी पार्टी दे जिसने कि इस डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट किया है, तो फिर उस पार्टी को उससे रिलेटेड एविडेंस भी देने पड़ेंगे जिसने कि जिस पार्टी ने उस डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट किया है। Clear. Now section 164, using as evidence of document production of which was refused on notice. When a party refuses to produce a document which he had he has had a notice to produce, he cannot afterwards use the document as evidence without the consent of other party or the order of the court.
ये इसका 163 का ही एक्सटेंशन है कि आपको जहाँ पे नोटिस मिला था कि आप उस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस कीजिए और फिर भी आपने उस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस नहीं किया है ना, तो आप आफ्टरवर्ड जो है उस डॉक्यूमेंट को लाके एज ए एविडेंस में नहीं दे सकते अनलेस एंड अनटिल वो पार्टी कंसेंट दे देती है जिसने कि आपको नोटिस दिया था प्रोड्यूस करने के लिए, या फिर आपको कोर्ट कोई ऑर्डर दे देता है ठीक है कि आप इसको एज ए एविडेंस में ला सकते हैं डॉक्यूमेंट को, तो आप उसको प्रेजेंट कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। Clear? Now next section, section 165, जज जजेस पावर टू पुट क्वेश्चंस और ऑर्डर प्रोडक्शन। यहाँ पे जज की पावर है कि वो क्वेश्चंस पुट कर सकती है और प्रोडक्शन का ऑर्डर कैसे कर सकती है, ठीक है। द जज may in order to discover और to obtain proper proof of relevant fact ask any question he pleases in any form at any time of any witness or of the parties about any fact relevant or irrelevant. तो जज क्या कर सकता है, किसी भी चीज़ को डिस्कवर करने के लिए या किसी भी चीज़ का प्रॉपर प्रूफ के लिए, रिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग है कोई भी चीज़, तो उसकी डिस्कवरी के लिए या उसके प्रॉपर प्रूफ के लिए कोई सा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, किसी भी फॉर्म में पूछ सकता है, किसी भी समय पूछ सकता है, किसी भी विटनेस से पूछ सकता है, किसी भी पार्टी से पूछ सकता है, किसी भी रिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग पूछ सकता है, किसी भी इररिलेवेंट फैक्ट के रिगार्डिंग पूछ सकता है। And may order the production of any document or thing and neither the parties nor their agent shall be entitled to make any objection to any such question or order, nor without the leave of the court to cross-examine any witness upon any answer given in reply to any such question. अब सेकंड वाला क्या कह रहा है कि पहला तो अपन ने देख लिया कि क्या कर सकता है, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अब यहाँ पे प्रोडक्शन की बात कर रहा है, ठीक है, ऑर्डर कर सकता है वो किसी भी डॉक्यूमेंट और थिंग के प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। और neither the parties nor there, और फिर क्या करेगा जब वो ऑर्डर कर रहा है ना ही तो कोई पार्टी और ना ही उसका एजेंट जो है उसके ऊपर ऑब्जेक्शन रेज कर सकता है। किसके ऊपर? जो कुछ भी वो क्वेश्चन कर रहा है और जो कुछ भी वो प्रोड्यूस करने के लिए ऑर्डर कर रहा है, ठीक है। और without the leave of court, बिना लीव ऑफ कोर्ट के, बिना कोर्ट की परमिशन के आप जो है अदर पार्टी को, अदर विटनेस को क्रॉस एग्जामिन भी नहीं कर सकते। क्लियर? नाउ नेक्स्ट, इसका प्रोवाइडेड क्या कहता है, that the judgment must be based upon facts declared by this act to be relevant and duly proved. तो ये जजमेंट की बात कर रहा है, वो किस पे बेस्ड होना चाहिए, fact declared by this act to be relevant, ठीक है, उन्हीं फैक्ट्स पे रिलेवेंट होना चाहिए जिसको कि इस एक्ट के अंदर रिलेवेंट माना गया है, ठीक है, और ड्यूली प्रूव्ड हो चुके हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। Provided that this section shall not authorize any judge to compel any witness to answer any question or to produce any document which such witness would be entitled to refuse to answer or produce under section 121 to 131 both inclusive.
If the question were asked or the document were called for by the adverse party, nor shall the judge ask any question which it would be improper for any other person to ask under section 148 and 1 or 149, nor shall be dispensed with primary evidence of any document except in the cases herein before accepted. ठीक है? तो अभी तक हम सेक्शन 165 में क्या पढ़ के आए थे कि जज के पास पावर है कि वो क्या कर सकता है, किसी भी विटनेस से जो है कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है, किसी भी वक्त पूछ सकता है, किसी भी तरीके से पूछ सकता है, कोई से भी फैक्ट से रिलेटेड पूछ सकता है या इरिलेवेंट फैक्ट से रिलेटेड पूछ सकता है, या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट और थिंग का जो है प्रोडक्शन कर, के लिए बोल सकता है, ऑर्डर कर सकता है मतलब। और कोई भी पार्टी जो है क्या कर सकती है, उसको ऑब्जेक्ट नहीं कर सकती कि आप क्यों मांग रहे हो, है ना, क्यों ऐसे डॉक्यूमेंट का जो है ऑर्डर कर रहे हो कि हमको ऑर्डर कर रहे हो कि आप कोर्ट में प्रोड्यूस कीजिए, ठीक है। लेकिन इसका प्रोवाइडेड क्या कह रहा है कि nothing in this section shall authorise the जज to compel any witness to answer any question और to produce any document which such witness entitled to refuse produce under section 121 से 131। इसमें प्रिविलेज कम्युनिकेशन भी आता है और इसके अंदर क्या आता है कि वो जो टाइटल डीड होती है ना उसके पर्सन के पास जो कि वो रिफ्यूज कर सकता है प्रोड्यूस करने के लिए, है ना। तो ये प्रिविलेज कम्युनिकेशन वाली चीज़ें और सेक्शन 131, तो 121 से 131 के जितने भी प्रोविजन है जिनके अंदर जो है हम किसी पर्सन को कंपेल नहीं कर सकते, आप उन विटनेसेस से ऐसी कोई भी चीज़ नहीं मंगवाओगे और ऐसे कोई भी क्वेश्चंस नहीं पूछोगे। पहला एक्सेप्शन तो ये हो गया। If the question were asked और the document were called for by the adverse party, nor shall be judge ask any question which it would be improper. ये हम 148 एंड 149 में पढ़ के आए थे ना, प्रॉपर और इम्प्रॉपर क्या होता है, ठीक है। अगर कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जो कि इम्प्रॉपर है तो आप वो चीज़ें नहीं पूछोगे, ठीक है। साथ ही में क्या लिखा है, nor shall he dispense with primary evidence of any document except in the cases hereinbefore accept, uh, accepted, ठीक है। तो वो क्या कर सकता है, ना ही वो क्या करेगा किसी भी ऐसे डॉक्यूमेंट के प्राइमरी एविडेंस को डिस्पेंस नहीं करेगा। मतलब वो ये नहीं कह सकता कि हाँ चलो कोई बात नहीं आप इसका प्राइमरी एविडेंस मत दो। कुछ जो एक्सेप्शनल केसेस दिए हुए हैं ना उस केस में आप प्राइमरी एविडेंस नहीं देते हो, ठीक है, अदरवाइज आपको उस डॉक्यूमेंट का प्राइमरी एविडेंस ही देना पड़ेगा, वो डिस्पेंस नहीं कर सकता, ठीक है। क्लियर हो गया। नाउ नेक्स्ट सेक्शन 166 कहता है पावर ऑफ जूरी और असेसर्स टू पुट क्वेश्चंस। 165 के अंदर तो हमने जज की पावर पढ़ी कि जज जो है वो क्या कर सकता है, क्वेश्चंस पुट अप कर सकता है। और 166 के अंदर हम पढ़ रहे हैं जूरी और असेसर्स की क्या पावर है। In cases tried by the jury or with assessors, the jury or assessors may put any questions to the witnesses through or by the leave of the judge, which the judge himself might put and which he considers proper. तो जब भी किसी जूरी और असेसर, ये अब इतना, ये तो अब अपने इधर चलता नहीं, जूरी सिस्टम है नहीं, लेकिन फिर भी हम पढ़ते हैं, कोई भी जूरी और असेसर को अगर कोई भी क्वेश्चन पुट करना हो तो वो क्या करेगा, लीव ऑफ द जज, जज की परमिशन से कर सकता है।
और which the जज himself might put and which he considers proper, ठीक है। तो जज की परमिशन से कर सकता है, जो जज को सही लगे और वो जज को प्रॉपर लग रहा हो, तो वैसे क्वेश्चंस जो है वो क्या कर सकते हैं, जूरी और असेसर्स पूछ सकते हैं। Clear? Now last section, last chapter इसका chapter 11 of improper admission and rejection of evidence. Chapter 11 किसकी बात करता है? Improper admission and rejection of evidence. इसके अंदर सिर्फ एक ही सेक्शन है, section 167, no new trial for improper admission और रिजेक्शन ऑफ एविडेंस। तो ये क्या कह रहा है कि कोई भी नई ट्रायल नहीं होगी अगर कोई भी इम्प्रॉपर एडमिशन और रिजेक्शन ऑफ एविडेंस है। क्या कहने का मतलब है, इसको पढ़ते हैं। The improper admission or rejection of evidence shall not be ground of itself for a new trial or reversal of any decision in any case if it shall appear to the court before which such objection is raised that independently of the evidence objected to and admitted there was sufficient evidence to justify the decision, or that if rejected evidence had been received it ought not to have varied the decision. इसके कहने का मतलब यही है कि अगर कोई भी इम्प्रॉपर एडमिशन हो चुका है या हमने किसी भी एविडेंस को जो है रिजेक्ट कर दिया गया तो वो अपने आप में कोई ग्राउंड नहीं है कि आप फिर से एक नई ट्रायल कीजिए, ठीक है। ये कोई ग्राउंड नहीं है कि है ना आपने क्या है कोई एडमिशन जो है इम्प्रॉपर तरीके से कर लिया है या फिर आपने कोई इम्पोर्टेंट एविडेंस जो है उसको रिजेक्ट कर दिया है, तो आप अब क्या करिए, पूरी ट्रायल नहीं करें, ठीक है। लेकिन कब हो सकती है ट्रायल नहीं, जबकि क्या हो रहा है उस इम्प्रॉपर एडमिशन का और रिजेक्शन ऑफ एविडेंस का जो है सीरियस इफेक्ट हो रहा है ट्रायल के अंदर और कोर्ट के डिसीजन के ऊपर, ठीक है। उस केस में जो है आप क्या कर सकते हो, उस ट्रायल को रिजेक्ट कर सकते हो, आ, उस ट्रायल को जो है क्या कर सकते हो, क्रैश कर सकते हो और आप उस केस में न्यू ट्रायल कर सकते हो। अदरवाइज अगर ऐसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना, कोई डिसीजन के ऊपर कोई फ़र्क नहीं आने वाला, उस केस में आप जो है न्यू ट्रायल नहीं करोगे। लेकिन आपके डिसीजन को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है उस एडमिशन से और उस एविडेंस के रिजेक्शन से, तो उस केस में जो है आप न्यू ट्रायल का ऑर्डर कर सकते हो। सेक्शन 167 ये कहता है, अदरवाइज कोई न्यू ट्रायल नहीं होगी। सो क्लियर हो गया चैप्टर 11 और सेक्शन 167 चैप्टर 11 में एक ही सेक्शन है। सो Evidence Act के सारे चैप्टर कंप्लीट हो गए और सारे सेक्शंस कंप्लीट हो गए। अगर आपको पूरे एक्ट के अंदर कुछ चीज़ें नहीं समझ में आई या आप चाहते हो कि मैं कुछ और टॉपिक जो है अलग से पढ़ाऊँ तो आप मुझे बोल सकते हो। और किसी भी सेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम है या कोई प्रोविज़न नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो या आप मुझे पर्सनली मेल भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे Evidence Act पूरा कंप्लीट होता है। कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। एंड येस, अगर आपको ये वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगे हो, हेल्पफुल लगा हो, तो please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.